आज क्यों नहीं जा रहे हैं जंतर मंतर पे? आज कौन रोक रहा है? आज 26 घंटे आप जो है बैंगलोर में एक एक वोट के लिए 36 सीटें हैं बैंगलोर के आसपास में, उसके लिए 26 घंटे की यात्रा आप कर सकते हो, लेकिन चार बेटियां हमारी मेडल लेके आई हैं, आप उनसे मिलने नहीं जा सकते हो प्रधानमंत्री जी।
सर
वहां भी तो बजरंगी बैठा है। बजरंग बली हमारे इष्ट देव हैं, हमारे आराध्य हैं, उनका विरोध तो हो ही नहीं सकता। लफंगों का विरोध हो सकता है। भगवान के नाम पे जो चिटिंगबाजी चल रही है, जो फर्जीवाद चल रहा है, धर्म के नाम पे जो मारपीट चल रही है, उसके ऊपर प्रतिबंध लग सकता है। मतलब आपके साथ जो है वो राम, हनुमान, हिंदू, वो सब ठीक है, जो इधर है वो सब गलत है। मोदी मतलब देश विरोध नहीं हो सकता है, नहीं हो सकता है।
मोदी मतलब
एक आदमी का मतलब देश कतई नहीं हो सकता है, ये जान लीजिए। और ये जो भी लोग समझते हैं वो मूर्ख लोग हैं। देश का मतलब समूचा हिंदुस्तान के लोग, 80% यहाँ हिंदू रहता है। आप कहते हो हिंदू राष्ट्र बनाएंगे, <laughs> अरे हिंदू राष्ट्र तो है ही। अर्जी लगाने की इतनी ये है तो क्यों नहीं वो धीरेन्द्र जी जो है किसानों के ऊपर अर्जी लगा देते हैं? क्यों नहीं हमारी जो बेटियां बैठी हैं जंतर मंतर पे उसकी अर्जी लगा लेते हैं, वो बता दें कि कौन दोषी है। प्रधानमंत्री जो बातें कहते हैं पूरी नहीं होती है, उस बात का अर्जी लगा ले।
का भी है।
अरे भैया 80% हिंदू यहाँ है तो हिंदू राष्ट्र नहीं है तो क्या है? तुम्हारे कहने से हिंदू राष्ट्र नहीं है ये, ये हिंदू राष्ट्र ही तो है। जहाँ हिंदू रहते हैं वो हिंदू का राष्ट्र है। कौन कहता है? रामदेव बाबा एक्सपायर हो गए बीजेपी से, 10-11 में उनका यूज किया गया, 14 का चुनाव जीते, धीरे धीरे उनको लाइन पकड़ा दिया गया। अब ये नए आए हैं धीरेन्द्र जी, युवा हैं, इनको भी पता नहीं है कि 24-25 के बाद इनका भी पतन, यही भारतीय जनता पार्टी जो अभी ला रही है, इनको प्लेटफॉर्म पकड़ा रही है, यही इनका पतन का कारण बनेगी।
कर्नाटक में नरेंद्र मोदी ने जिस प्रकार से कहा कि बजरंग दल पे बैन मतलब बजरंग बली का अपमान, साथ में बिहार में बाबा बागेश्वर आ रहे हैं, उसको लेके विवाद चल रहा है, लगातार पार्टियां अलग अलग पार्टियां अपना अपना राय उस पर रख रही है। इसी मसले पे बातचीत करने के लिए हमारे साथ अभिजीत जी हैं जो जाप के प्रवक्ता हैं। सर, क्या लगता है जिस प्रकार से पीएम का बयान आया है कि बजरंग दल का विरोध मतलब बजरंग बली का बयान विरोध, क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, बजरंग बली का इस हिंदुस्तान में विरोध तो हो ही नहीं सकता। पहले प्रधानमंत्री को ये समझना होगा। बजरंग बली हमारे इष्ट देव हैं, हमारे आराध्य हैं, उनका विरोध तो हो ही नहीं सकता। लफंगों का विरोध हो सकता है। भगवान के नाम पे जो चिटिंगबाजी चल रही है, जो फर्जीवाद चल रहा है, जो फर्जी धर्म के नाम पे जो मारपीट चल रही है, उसके ऊपर प्रतिबंध लग सकता है। उसको
बजरंग दल तो बेसिकली क्लेम करता है कि हम जो है हिंदू राष्ट्र उसका यूएसपी होता है, वो बजरंग बली की रक्षा करता है।
देखिए, ऐसा है, बजरंग दल अब बजरंग बली बहुत बड़ा अंतर है। बजरंग पुनिया आज धरने पर बैठे हैं, दिल्ली में बैठे हैं, बिल्कुल आपके पास में बैठे हैं, कभी सेल्फी जाके ले लीजिए प्रधानमंत्री जी।
अमित शाह क्यों नहीं गए अभी तक? एक भी एमपी, एक भी व्यक्ति भारतीय जनता पार्टी से क्यों नहीं गया बेटियों के पास? वहां भी तो बजरंगी बैठा है, वो भी तो बजरंग का ही, बजरंग बली का ही बेटा है, नहीं है? मतलब आपके साथ जो है वो राम, हनुमान, हिंदू, वो सब ठीक है, जो इधर है वो सब गलत है।
वो सब असली देशभक्त हैं।
आपके क्या सर? ये उनका देशभक्त फर्जी देशभक्त है। क्या इकहत्तर में जब हमारे पूर्वज लड़े, स्वतंत्रता सेनानी जब हमारे पूर्वज थे, बासठ में हमारे पूर्वज लड़े, उन्नीस सौ निन्यानवे में जब हमारे पूर्वज लड़े, तो वो असली देशभक्त नहीं थे?
आप लोग सनातन का विरोध करते हैं, बागेश्वर का कर रहे हैं, बजरंग बली का अपमान कर रहे हैं।
नहीं, असली सनातन का कौन विरोध करता है? बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं, कोई विरोध नहीं करता है। हम लोग फर्जी हिंदुत्व का विरोध करते हैं। हम लोग अपने जन्म से, अपनी माँ की कोख से हिंदू हैं। हम लोग फ-, 2014 वाले हिंदू नहीं है, मैंने बहुत पहले भी ये बात कहा था। और ये भारतीय जनता पार्टी के कुछ मुट्ठी भर लोग जो है ना, ये एक फर्जी, माने फर्जी हिंदुत्व का एक चोला।
वो लोग धर्म को बचा रहे हैं, हिंदू राष्ट्र चाहते हैं।
सर आप, आप
पूरे चुनाव को उन्होंने ला दिया ना आखिर में हिंदू मुस्लिम पे, भगवान पे, राम पे, बजरंग दल, बजरंग बली पे।
बिल देखिए, आप भारतीय जनता पार्टी के किसी भी प्रवक्ता से बात करिए, आप किसी भी व्यक्ति से बात करिए, किसी भी व्यक्ति से बात करिएगा तो क्या कहते हैं वो?
मौका तो आप ही लोगों ने, विपक्ष ने।
लास्ट में कहाँ जाते हैं? हिंदू मुस्लिम, राष्ट्रवाद, बस इनके पास और कुछ नहीं है। और बहुत ज़्यादा जाएंगे तो भारत पाकिस्तान, भारत चाइना। मुझे ये बताइए, कभी रोजगार की बात होती है, कभी अर्थव्यवस्था की बात होती है? आज हमारी जो बेटियां वहाँ बैठी हैं उनकी बात हो रही है कभी? नहीं। पु-, आज जो है पु-, अ, मणिपुर में लोग मर रहे हैं, वो भी तो हिंदुस्तान के ही लोग हैं। वो राष्ट्रवाद कहाँ है अभी प्रधानमंत्री का? क्या 26 घंटा बैंगलोर में चलना जरूरी था देश के प्रधानमंत्री को, या मणिपुर में जाके उस दंगे को रुकवाना सबसे बड़ा राष्ट्रवाद क्या था? ये प्रधानमंत्री और बीजेपी की टीम बताए। क्या ये राष्ट्रवाद नहीं था कि देश का प्रधानमंत्री मणिपुर के लोगों को संबोधित करे, मणिपुर में अपनी टीम भेजे?
टीवी अखबार कहाँ दिखा रहा है
क्या नहीं दिखा रहा है टीवी अखबार? टीवी अखबार अगर नहीं दिखा रहा है, टीवी अखबार है किसका? वही उद्योगपतियों का है। कुछ लोग जो हमारे भाई लोग जो हैं, जो यूट्यूब और इन सारी चीज़ों पे दिखा रहे हैं, तो उनके ऊपर केस हो जा रहा है। हो रहा है कि नहीं हो रहा है? हो रहा है ना। जो अच्छे रवीश भाई के साथ क्या हुआ? बिहार का ही तो बेटा है, बिहार का ही ना बेटा है रवीश, चंपारण का बेटा है। क्या हुआ उसके साथ? क्या हुआ? क्या वो, वो क्या दिखा?
मोदी विरोध मतलब देश विरोध,
मोदी मतलब देश विरोध नहीं हो सकता है, नहीं हो सकता है।
मोदी मतलब देश।
मो-, एक आदमी का मतलब देश कतई नहीं हो सकता है, ये जान लीजिए। और ये जो भी लोग समझते हैं वो मूर्ख लोग हैं। मोदी का मतलब देश कतई नहीं हो सकता है।
देश का मतलब समूचा हिंदुस्तान के लोग, समूचे हिंदुस्तान के लोग, 80% यहाँ हिंदू रहता है। आप इसे आप कहते हो हिंदू राष्ट्र बनाएंगे, <laughs> अरे हिंदू राष्ट्र तो है ही, इसे तुम क्या बनाओगे?
तो उसका काट क्या है जो हिंदू मुस्लिम के खेल में बीजेपी आगे है, आप लोग को घसीट के वहीं ले आती है, काट क्या है उसका?
देखिए, आप आप बात को समझिए, कोई घसीट के हमें नहीं ले जाता है।
चौबीस के चुनाव में यदि
आज कर्नाटका के लोग समझ गए हैं कि भारतीय जनता पार्टी से आप रोजगार की बात नहीं कर सकते हो, किसान की बात नहीं कर सकते हो, महिलाओं की बात नहीं कर सकते हो, बेटियों की सुरक्षा की बात आप नहीं कर सकते हो, रोजगार की बात नहीं कर सकते हो। आप देख लीजिएगा कर्नाटका का चुनाव।
सेल्फी तो खिंचा रहे थे मोदी जी जब मेडल जीत के आई थी।
तो आज क्यों नहीं जा रहे हैं जंतर मंतर पे? आज कौन रोक रहा है? आज 26 घंटे आप जो है बैंगलोर में एक एक वोट के लिए 36 सीटें हैं बैंगलोर के आसपास में, उसके लिए 26 घंटे की यात्रा आप कर सकते हो, लेकिन चार बेटियां हमारी मेडल लेके आई हैं, आप उनसे मिलने नहीं जा सकते हो प्रधानमंत्री जी।
सर बागेश्वर बाबा आ रहे हैं धीरेन्द्र शास्त्री बिहार, आप लोग एक सनातनी का विरोध कर रहे हैं,
कोई उनका विरोध नहीं कर रहा है। धीरेन्द्र जी एक कथावाचक हैं, धीरेन्द्र जी आए, अपना कथा कहें, हनुमान जी के बारे में बताएं, सुंदरकांड कहें, रामायण के बारे में बात करें, गीता के बारे में बात करें, कोई परेशानी किसी को नहीं है।
वो तो बात करवा देंगे,
मैं तो कहूँगा वो युवा हैं, वो रोजगार के ऊपर बात करें, वो बिहार में उद्योगपतियों के ऊपर बात करें, वो किसान के ऊपर बात करें, क्यों नहीं कर सकते हैं वो?
उसके लिए आप लोग कीजिए ना,
अगर वो अच्छे कथावाचक हैं, एक अच्छे,
उसके लिए बाबा रामदेव है ना, पैंतीस रुपये पेट्रोल की बात कर रहे थे।
देखिए रामदेव बाबा एक्सपायर हो गए बीजेपी से, 10-11 में उनका यूज़ किया गया, 14 का चुनाव जीते, धीरे धीरे उनको लाइन पकड़ा दिया गया। अब ये नए आए हैं धीरेन्द्र जी, युवा हैं, इनको भी पता नहीं है कि 24-25 के बाद इनका भी पतन, यही भारतीय जनता पार्टी जो अभी ला रही है, इनको प्लेटफॉर्म पकड़ा रही है, यही इनका पतन का कारण बनेगी। धीरेन्द्र जी युवा हैं, मैं और अच्छे कथावाचक हो सकते हैं, मैं उनसे कहूँगा कथा के कथा के ऊपर ध्यान दीजिए, भगवान की पूजा पाठ पे ध्यान दीजिए, ये बेफजूल के चढ़ावे पे मत चढ़िए, ये वही लोग हैं।
सर ये लोग ये जो हैं राम से या हनुमान पर बात नहीं करते, आपको खुद बात करवा देंगे, इनके पास है,
सर अगर इनके पास अर्ज, अगर अगर अर्जी लगाने की इतनी ये है तो क्यों नहीं वो धीरेन्द्र जी जो है किसानों के ऊपर अर्जी लगा देते हैं?
चमत्कार है।
क्यों नहीं हमारी जो बेटियां बैठी हैं जंतर मंतर पे उसकी अर्जी लगा लेते हैं, वो बता दें कि कौन दोषी है। क्यों नहीं अर्जी लगा देते हैं कि बिहार में कोई कंपनी क्यों नहीं आती है, उसकी अर्जी क्यों नहीं लगा देते हैं? ये लगा लें कि अच्छे दिन कहाँ हैं, इस बात की अर्जी लगा लें।
है ना? प्रधानमंत्री जो बातें कहते हैं पूरी नहीं होती है, उस बात का अर्जी लगा ले, तो अर्जी तो बहुत है।
तो आप लोग को क्या लगता है ये लोग बीजेपी के एजेंट हैं क्या? चौबीस का चुनाव है, इन बाबाओं को घुमाया जा रहा है हिंदू मुस्लिम करने के लिए।
सर मैं किसी को एजेंट नहीं कह सकता हूँ, मेरा अधिकार नहीं है। वो एक कथावाचक हैं, वो कथा बुलडोजर चलवा दो।
तो बोलते हैं बुलडोजर चलवा दो, हिंदू राष्ट्र जो बीजेपी का यूएसपी है,
अरे भैया अस्सी परसेंट हिंदू यहाँ हैं तो हिंदू राष्ट्र नहीं है तो क्या है? तुम्हारे कहने से हिंदू राष्ट्र नहीं है ये ये हिंदू राष्ट्र ही तो है, जहां हिंदू रहते हैं वो हिंदू का राष्ट्र है। कौन कहता है ये?
हिंदू राष्ट्र मतलब मनुस्मृति, चार वर्ण।
नहीं सर, ये नहीं है, ये गलत डेफिनेशन है आपकी। हिंदू राष्ट्र का क्या मतलब है? जहां हिंदू रहते हैं वो राष्ट्र हुआ हिंदू का।
हिंदू
जहां आप रहते हो आपका घर तो वही है, और मेरा घर ये है।
अभी सेकुलर है सर, अभी सेकुलर है, बाबा साहब के अंबेडकर कानून से चलती है, संविधान चलता है,
सर देखिए, बाबा साहब अंबेडकर के संविधान से सौ साल के बाद भी भारत चलेगा। किसी के एक व्यक्ति के और किसी एक संगठन के कहने से भीमराव अंबेडकर के द्वारा दिया गया हुआ संविधान नहीं बदलेगा। आपको मैं एक लाइन में जवाब देता हूं, ये हिंदुस्तान संस्कार और संविधान से चलेगा।
किसी ग्रंथ से नहीं चलेगा।
सर ग्रंथ पढ़ने की चीज है, समझने की चीज है, अपने जीवन में ढालने की चीज है, उसे जीवन कैसे चले।
तो उन लोगों का हिंदू राष्ट्र का क्या मतलब है, किस चीज़ का विरोध है?
देखिए आप एक चीज बताइए, आप एक चीज बताइए, बहुत सारे लोग होते हैं जो इंग्लिश मीडियम में अपने बच्चों को पढ़ाते हैं, ठीक है, इंग्लिश मीडियम में बच्चों को पढ़ाते हैं, उन बच्चों को बहुत अच्छी इंग्लिश, बहुत सारे बच्चों को नहीं आता है, कुछ कुछ बच्चे को अच्छी इंग्लिश आती है, तो कुछ फर्जी इंग्लिश वाले होते हैं। आप देखेंगे कि पंद्रह दिनों के अंदर अंग्रेजी सीखें, है ना। यही है भारतीय जनता पार्टी। भारतीय जनता पार्टी को सत्ता में लाइए, हिंदू राष्ट्र पाइए। अरे भाई, इसका मतलब पहले आप लोग, हम लोग, हमारे पूर्वज, हमारे हमारे बाप दादा हिंदू नहीं थे? ये आए हैं तभी हिंदू हुए हैं क्या? सोमनाथ का मंदिर तभी बना है क्या? हाँ, देवघर हमारा इतना बड़ा इष्ट देव है, अभी स्थापना हुई है, 2014 में स्थापना हुई है क्या? ये हनुमान मंदिर 2014 का बना है क्या? अगर हिंदू राष्ट्र ये नहीं होता, हिंदुओं का यहाँ जमावड़ा नहीं होता इस देश में, तो इतने मंदिर कहाँ से होते? राम की बात आप करते हो, सुनिए सुनिए सुनिए, राम की बात, आप राम से आ गए केंद्र में, अब हनुमान से चाहते हो कि हम कर्नाटका में आ जाएं, तो इस बार लोग बहुत क्लियर है, समझदार लोगों की बुद्धि विवेक जो है वो खुल
उनका धंधा है, करने दीजिए। क्या लगता है चमत्कार जो है बाबा के पर्ची में नहीं, बाबा साहब अंबेडकर के कलम में है?
बिल्कुल है सर। अंबेडकर के एक एक शब्दों में हिंदुस्तान का चमकता हुआ सितारा है, इस पर कोई संदेह नहीं कर सकता है, इस पर कोई if but नहीं हो सकता है। ये देश अंबेडकर के संविधान से और हमारे पूर्वजों के दिए हुए संस्कार से ही चलेगा।
चलिए, ये जाप के प्रवक्ता थे और जिस प्रकार से मोदी जी का बयान आया था बजरंग दल को लेके, उस पर भी इन्होंने अपनी बात को रखा और साथ में बाबा बागेश्वर को लेके इनका क्या विचार है और आप कितने सहमत हैं और सहमत हैं इस बातचीत से, ये भी अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिएगा। फिलहाल आप बने रहिए National Dastak के साथ। रवि मेहता, Patna.
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो National Dastak को SUBSCRIBE करने के लिए रेड कलर के SUBSCRIBE बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। National Dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।